નમસ્કાર વિદ્યાર્થીઓ. આજે આપણે હિન્દી વિષય ભણીશું. पाठ 3, अंतरिक्ष परी सुनीता विलियम्स। पाठ का साहित्य का प्रकार है जीवनी। लेखक कोकिलाबेन पारेख। आपने परियों की कहानी सुनी होगी। परी आकाश में रहती है, आकाश में उड़ती है। परी एक काल्पनिक पात्र है, पर इस पाठ में सुनीता को अंतरिक्ष परी कहा गया है, जो एक हकीकत है, क्योंकि सुनीता अंतरिक्ष यात्रा करके सकुशल पृथ्वी पर वापस लौटी है। इस पाठ में सुनीता विलियम्स के जीवन, शिक्षा, अंतरिक्ष यात्रा के लिए परीक्षण, प्रशिक्षण, अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन के बारे में, सुनीता के अंतरिक्ष रिकॉर्ड के बारे में, उनके द्वारा की गई खोजों के बारे में बताया गया है। मनुष्य की महत्वाकांक्षाओं की कोई सीमा नहीं है। आकाश के रहस्यों को जानने के लिए कई अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष में गए। इनमें से भारतीय मूल की सुनीता विलियम्स सफल अंतरिक्ष यात्रा यात्रा के बारे बारे में बताया गया है। राकेश शर्मा भारत के प्रथम पुरुष अंतरिक्ष यात्री हैं। कल्पना चावला भारत की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री हैं। आज महिलाएँ हर क्षेत्र में पुरुषों के बराबर काम कर रही हैं। अंतरिक्ष में भी महिलाओं ने कदम रखा है। सुनीता भारतीय नागरिक नहीं है, परंतु उनके पिता डॉक्टर दीपक भाई पंड्या गुजरात के थे, बाद में अमेरिका जाकर बस गए, इसलिए सुनीता पर गुजरात और भारत को भी गर्व है। सुनीता का जन्म 19 सितंबर 1965 को ओहियो, अमेरिका में हुआ था। सुनीता बचपन से साहसी थी और उसे ऐसे ही खेल पसंद थे। छह साल की उम्र में अमेरिकी यात्री नील आर्मस्ट्रॉन्ग को चाँद से धरती पर उतरते देखा, तब से निश्चय किया था वह भी अंतरिक्ष में कदम रखेंगी। सुनीता ने मैसाचुसेट्स में शिक्षण और प्रशिक्षण लिया। अंतरिक्ष में जाने की इच्छा थी, इसलिए नासा, जो वैज्ञानिक संस्था है अमेरिका में, उसमें वह गई।
सुनीता ने अपने सहपाठी यानी साथ में पढ़ने वाले सह अध्यायी मित्र माइकल विलियम्स से विवाह किया। इस तरह सुनीता पंड्या से सुनीता विलियम्स बन गई। 10 दिसंबर 2006 को अटलांटिस अंतरिक्ष यान से सुनीता अपने छह साथियों के साथ अंतरिक्ष स्टेशन पहुँची। यह अंतर अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष अड्डा है। पृथ्वी से 360 किलोमीटर की दूरी पर है। सुनीता ने 17 दिसंबर अंतरिक्ष में चहलकदमी यानी प्रचलन किया। अंतरिक्ष में सुनीता एक सौ चौरानवे दिन 18 घंटे और अट्ठावन मिनट अंतरिक्ष में रही। इस दरमियान उन, उन्होंने human life science, physical science, पृथ्वी निरीक्षण, शिक्षा, टेक्नोलॉजी विषयों पर काम किया। अंतरिक्ष में सोना, खाना, लेटना मुश्किल है। शरीर का वज़न कम हो जाता है, मांसपेशी और हड्डियों को नुकसान यानी क्षति पहुँचता है। अंतरिक्ष से पृथ्वी सुंदर दिखती है, वहाँ से विश्व बटा हुआ नहीं दिखाई देता। सुनीता 19 जून 2007 को अंतरिक्ष यान अटलांटिस द्वारा अपने साथियों के साथ सकुशल लौटी। सुनीता ने कई रिकॉर्ड किए। 20 सितंबर 2007 को सुनीता का अहमदाबाद में भव्य स्वागत किया गया। सुनीता ने गुजरात और भारत का सर ऊँचा किया है। अब आपको इस पाठ को ध्यान से पढ़ना है और जो भी कार्य सुनीता का है वो आपको याद रखना है।